Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं राजस्थान का इतिहास, जिसके अंतर्गत हमारा राजस्थान की चित्रकला और लोक कला चैप्टर चल रहा है और आज ये आपका लास्ट वीडियो होगा और ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। आज हम बात करेंगे राजस्थान की लोक कलाओं के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर जो है वो मैंने आप लोगों को पढ़ा ही दिया था, आप लोगों ने एक दो बार उसे रीड जरूर किया होगा और अब आपको ये क्वेश्चन आंसर जो है वो बहुत ही आसान लगेंगे और पूरे चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन निकल सकते थे सभी यहाँ पर निकाले गए हैं। तो आप इस चीज़ की बिल्कुल टेंशन नहीं करिएगा कि यहाँ क्वेश्चन जो है वो आपको पूरे नहीं मिल रहे हैं। हर एक पैराग्राफ में जितने क्वेश्चन निकल सकते हैं एग्जाम के लिए वो सभी यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो आप बहुत ध्यान से ही इन सभी वीडियोस को बार-बार पढ़िएगा। क्वेश्चन 75 है, सांझी कब बनाई जाती है? सांझी कब बनाई जाती है? तो यह दशहरे से पूर्व श्राद्ध पक्ष में कुंवारी कन्याओं द्वारा बनाई जाती है। सांझी जो है वह दशहरे से पहले श्राद्ध पक्ष में कुंवारी कन्याओं द्वारा बनाई जाती है। सांझी में कितने दिन पूजन होता है? सांझी में कितने दिन पूजन, पूजन होता है? तो इसमें 15 दिन तक पूजन होता है। बिल्कुल डिटेल में हम लोगों ने चैप्टर में इस चीज को पढ़ा था। नेक्स्ट है 77 क्वेश्चन, सांझी को किसका रूप माना जाता है? तो सांझी में किस देवी की पूजा की जाती है? तो यहाँ पर माता पार्वती का रूप जो है वह माना जाता है। माता पार्वती की पूजा जो है कुंवारी कन्याएं करती हैं। नेक्स्ट है 78 क्वेश्चन, फड़ किस पर बनाई जाती है? फड़ किस पर बनाई जाती है? तो ऑप्शन में यदि होगा कागज पर, कपड़े पर, लकड़ी पर, तो आपको याद होना चाहिए फड़ जो है वह कपड़े पर बनाई जाती है। नेक्स्ट है 79 क्वेश्चन, फड़ के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं। फड़ के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं भीलवाड़ा के शाहपुरा में जो जोशी परिवार है वह फड़ के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। भीलवाड़ा के शाहपुरा में छीपा जाति के जोशी चित्रकार फड़ के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं। फड़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन है? फड़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन है? तो जोशी परिवार के ही श्रीलाल जोशी, भीलवाड़ा के, भीलवाड़ा में जो शाहपुरा है वहां श्रीलाल जोशी जो हैं वह प्रमुख चित्रकार हैं। फड़ किस वाद्य यंत्र पर बांची जाती है? फड़ किस वाद्य यंत्र पर बांची जाती है? तो यह बांची जाती है रावण हत्ता या जंतर पर। तो आप लोगों ने पहले भी इस चीज को याद किया है, जब आप लोगों ने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक पढ़ी थी, क्वेश्चन आंसर करे थे, तो वहां पर भी ये चीज आई थी। तो दोबारा से आप लोगों की रिवीजन ही है। फड़ किस वाद्य यंत्र पर वांची जाती है? रावण हत्ता या जंतर पर।
फण वाचन का कार्य कौन करते हैं? तो कौन करते हैं फण वाचन का कार्य? ये करते हैं भोपे। भोपों द्वारा फण का वाचन किया जाता है। नेक्स्ट है 83 क्वेश्चन, कांवड़ बनाना कहाँ का पुश्तैनी व्यवसाय है? कांवड़ बनाना कहाँ का पुश्तैनी व्यवसाय है? जैसे हमने अभी देखा था कि फड़ के लिए प्रसिद्ध है भीलवाड़ा का शाहपुरा के जोशी परिवार, तो इसी तरीके से कांवड़ जो है वह चित्तौड़गढ़ जिले के बस्सी गांव के खेरादियों का पुश्तैनी व्यवसाय है। तो कांवड़ बनाना कहाँ के प्रसिद्ध है? चित्तौड़गढ़ जिले का बस्सी गांव। नेक्स्ट है 84 क्वेश्चन, कांवड़ के पारंपरिक कलाकार कौन है? कांवड़ के पारंपरिक कलाकार कौन है? तो यहाँ कलाकार हैं मांगीलाल मिस्त्री। कौन है? मांगीलाल मिस्त्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन 85, कांवड़ किसकी बनाई जाती है? तो जैसे फड़ का क्वेश्चन था कि लकड़ी पर, कपड़े पर, ठीक है, कागज पर, इसी तरीके से कांवड़ जो है वो किसकी बनाई जाती है? यह लकड़ी की बनाई जाती है। और यह कैसी होती है? एक मंदिर नुमा आकृति होती है जो लाल रंग से रंगी होती है और काले रंग से इस पर चित्रांकन किया जाता है। तो यहाँ पर हमने दो चीजों के बारे में पढ़ा, दो लोक कलाओं के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा। सांझी के बारे में आपको पता ही है, फड़ के बारे में आपको याद रखना है। फड़ के लिए कौन प्रसिद्ध है? जोशी परिवार प्रसिद्ध है जो कि भीलवाड़ा का है और प्रमुख चित्रकार श्रीलाल जोशी है। इसके अलावा हमने कांवड़ की बात की तो कांवड़ के लिए कौन प्रसिद्ध है? मांगीलाल मिस्त्री। और कांवड़ जो है वह चित्तौड़गढ़ जिले के बस्सी गांव की प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 86, पशुओं के शरीर पर विविध आकृति दागने की क्रिया व दाग के निशान क्या कहलाते हैं? पशुओं के शरीर पर विविध आकृति दागने की क्रिया व दाग के निशान क्या कहलाते हैं? तो यहाँ पर देखिए दोनों ही अलग-अलग तरीके हैं, आप इनको दोनों के नाम याद रखिएगा। अटेर नाव दागने की क्रिया को कहा जाता है और गोडलिया निशान को कहा जाता है। यहाँ पर गोडलिया जो है यह प्रश्न जो है वो पूछ लिया गया है एग्जाम में। 87 है, मेहंदी कहाँ की प्रसिद्ध है? मेहंदी कहाँ की प्रसिद्ध है? तो सोजत व मालवा की मेहंदी जो है वह प्रसिद्ध है। तो सबसे प्रमुख सोजत की मेहंदी जो है वो बहुत प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है 88 क्वेश्चन, 1965 में रोमानिया में आयोजित तृतीय अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली समारोह में कहाँ के कलाकारों ने विश्व का प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया? तो देख लिए हमारे राजस्थान के अंतर्गत भी ऐसे ऐसे कलाकार थे जिन्होंने विश्व का प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया था कठपुतली समारोह में। तो आंसर क्या है? उदयपुर। उदयपुर के चित्रकारों ने ये कलाकारी दिखाई थी।
नेक्स्ट है 89 क्वेश्चन, पाने किसके बनाए जाते हैं? पाने किसके बनाए जाते हैं? तो ये कागज के ऊपर बनाए जाते हैं। विभिन्न देवी देवताओं के चित्र जो है वह बनाए जाते हैं, जो कि हम त्योहारों में इनका प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो पाने जो है वो कागज पर बनाए जाते हैं। तो इस तरीके से आपका ये चैप्टर जो है वह कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और आप लोगों के सिक्स क्लास सिक्स चैप्टर तक मैंने आप लोगों को रीड करवा दिया है। क्वेश्चन आंसर जो है वो फिफ्थ चैप्टर तक कंप्लीट हो चुके हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.